असलाम अलेकुम और रहमतुल्लाई वबरकादू भाई कल हमने एक निया गिटार लिया तो मेरे पास एक पुराना गिटार पड़ावा था उसकी जो स्ट्रिंग थी वो एक टूटी भी थी उन्होंने काम लगा देंगे वो भी लिया है तो हम आये जोईब भाई को उठाने के पलने के घेट गागयवें ऑजब भाई फोन उठाले मसा मारा है कि एकि सब्सक्दाट में के वारें भाई 5 मिंट के आपके इट आप क emba gustaओकोने आइं जल्दी आझाएं तो घर के वार वेंट करएं रूः जाएं है अठी ये जोए युजए ने पर दोट् немнож मेरे चले बैठें गाड़ी में बैठें भाई हालत क्या खराब है वो कि डार की श्रिंग लागवानी चले जोहर से मिलेनम के पास है चले बाई अब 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 तो यहां से दिखाए नदारा दिखाए ठीक है चलते हां अगे अब हम जा रहे हैं मुनवर चोरंगी और मुनवर चोरंगी से आज वीडियो बना रहे हैं जोएब भाई तो देखें जोएब भाई कभी कभी मिस्टेक भी कर देंगे गुनवर चोरंगी से हम लेंगे लेफ्ट और लेफ्ट के बाद हम सीधे चलते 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 पहुंच जाएंगे जोहर चोरंगी और जोहर चोरंगी से स्ट्रेट चलत ते हम पहुंच जाएंगे जोहर मोर और जोहर मोर से हम लेंगे फिर एक और लेफ्ट और आजाएगा मिलेनियम मौल के सामने वाला रोड और वहीं पर मौझूद है हमारी शौब जहां पर हमने जाना है यामाहा गिटार्स यामाहा गिटार्स पर रीटार्स पर पराना पड़ा उचार्स इसमें इस्ट्रिंग्लग लगिये इसकी अच्ट्रिंग ठोड़ गई थी तमने यह गिटार भी रेडी कर वा ले वहीं जो पिंगनर्स वाले गिटार है ना ये है साड़े नौ अजार रूपए के ठीक है क्योंकि हर चीज महंगी हो गई है एक्सकोर्ट जो है वो महंगी हो गई है एक्सपोर्ट पे ड्यूटियां बढ़ गई है तो गिटार भी महंगी हो गए है ये जो है ये मीडियम साइस के गिटार है ये साड़े बारा हजार रुपए का है और ये जो गिटार है ये मीडियम है और इसकी कॉालिटी बहुत अच्छी है ये है तक्रीबन सोला हजार रुपए का आपको यहां पे और भी बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी यह देखें जी तबला भी पड़ावा है डोलग भी है कराची में रहते हो और गिटार सीखने का शौक हो तो यामाहा गिटार्स पे एक टीचर भी होते हैं जो शाम पांच से रात नौ गिटार की ट्रेनिंग देते हैं यामाहा गिटार्स पे मोसिन भाई आपको मिलेंगे बहुत ही जबर्दस बंदे हैं कल हमारी पहली मुलाकात हुई है और अब हमारी दोस्ती भी हो गई है शौप की बाहर से भी वीडियो बना दी है ताके आपको पहुंचने में कोई मसला ना हो और समझ में आ जाए कि शौप की लोकेशन क्या है अब हम आ गए हैं गोल गप्पे खाने क्योंकि हमें भूख लग गई थी और हम ठक गए थे काफी तो हम आए गोल गप्पे खाने के लिए मुनवर चौरंगी के पास बिन हाशिम के सामने एक छोटी सी फूड स्ट्रीट है जहां पे गोल गप्पे, कचारी, बर्गर, फ्राइस सब कुछ मिलता है तो यहां गोल गप्पे की शौप पे होते हैं हमारे मुजमिल भाई और मुजमिल भाई हमारे लिए बहुत जबरदस, बहुत बहुत बेतरीन गोल गप्पे बनाते है तो यह हैं जी मुजमिल भाई जो आपको बना के देंगे बेतरीन, जबरदस किसम के गोल गप्पे और सबसे एंड मैं यह वीडियो डाल रहा हूँ जिस पर शायद मुझे जब भाई देंड भी पढ़ जाए गोल गप्पे खाते की वीडियो और हमने अलग-अलग एक-एक प्लेट बनाई और हमने ऐसे स्पीड में यह प्लेट खेची जो आप देख सकते हैं वीडियो में अलाफेस